गुंद मोर्निग स्टैंट्स प्रीवियस क्लास में आप लोगों ने सेप्स का जो प्लेन सेप्स के बाड़े में परोगा future traduktion ॥ प्लेशित का इसे बनता एक तुछर दिविगजल क्लास में आप आप परेंगे स्वलिड सेट्स के बादे है कि इस वे सेट्स क्या वाता है। विद्फित कहीं थी। इसमें थ्वरण चेंज को जाता है। मैंने कहा था लेधिष्प 2 डायमेंजनल सेट्स होता है। लेकिन, solid shapes में, three dimension होता है, यानि three dimensional shapes, इसमें ten dimension होता है, length, breadth and height, यानि solid shapes have three measurements. it, इसमें ten dimension ब्रेज़ एंड हाई ये इन डाइमेंशन मतला है शॉलिड सेप्स में प्लेन सेप्स में टू डाइमेंशन शॉलिड सेप्स में टू डाइमेंशन लेंच ब्रेज़ एंड हाई इसमें एड हो जाता है इसी लिए इस सॉलिड सेप्स को 3D सेप्स या थ्री डाइमेंशनल सेप्स भी कहते हैं थ्री डाइमेंशनल सेप्स कैसे इसको ड्रॉ करेंगे जैसे प्लेस्ट का आपको ने स्क्वार को ड्रॉब किया सिर्फी तरह का मैं इस फीगर को ड्रॉब करके आपको एक आपको यह स्क्वार इसी के स्क्वार से 3D डैमेज़ कर फिगर बनेगा यह फिगर देदेगे त्री डैमेंजनल फिगर में इसमें तीन डैमेंजनल ब्रेट यह तो एज है इसको ब्रेट कहांगे यह आपका लेंज और यह हाइट यही 3D डैमेजनल है हाइच, लेंद्ध, ब्रेथ, लेंद्ध, ब्रेथ, एंड हाइच, थ्री डाइमेशन, इस फिगर को हम लो क्यों बोलते हैं? की हुँए, जो 2D सेप्स, यानी, प्लेन सेप्स, स्क्वार से फॉर्म होगा है, इस फिगर में, फेस, 6 फेस होते हैं, यहीं, फेस मिन्स, जो इसका उपड़ बारा हाँ, जैसे यह देखे हैं, एक फेस यह दिखाई देरा होगा है, सेम इसी तरह से एक यह फेस दिखाई दे रहा है, अब इससे ज़रा समझोगे, बीके, डस्टर हैं, इस डस्टर को, देखो, यह एक फ्रन्ट फेस, यानी, सामने जो दिखाई दे रहा है, एक फेस है, ठीक है? यह यह फेस है, यह साइल का, यह साइल बला, यह फेस हुआ, यह साइल, यह साइल, यह साइल, और फिर एक बैक साइल, यह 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 साइ आपका उपर का ये face और नीचे का face कितना हुआ? 1, 2, 3, 4, 5, 6 यहनि 6 faces हो गए तो इसी तरह से आपका जो यह है यह face है कितने face मैंने अभी count किया? 6 1 1, 2, 3, 4, 5 और 1 फ्रांट का जो यह 6 यह 6 faces हो गए यह front यहाँ सामने 1, 2, 3, 4, 5 और next है 6 यहाँ 6 faces आपका इसमें जो अभी just मैंने आपको दिखाया इसमें भी वही है इसको age बोलते हैं age यह इतने भी line देख रहे हैं यह सब age है इसमें 12 age बोलते हैं age age कितने ages? 12 age जब इस line को count करेंगे तो यह सब आपको 12 आगे हैं यह सब count करेंगे 12 ages इसी तरह से vertex इसको vertex बोलते हैं इसमें भी vertex हो रहा है जो faces हो जाएंगे 6 age हो जाएंगे 12 and vertex हो जाएंगे 8 यह सब फिगर में रहता है। इस फिगर को क्यूंब बोलते हैं। सेब इसी तरह का फिगर एक कुप वायर्ट जो रिटेंगल की तरह का होता है। यह रिटेंगल का फिगर मैंने रहु किया और इसी से इस तरह से हमस्था ब्रेथ डानुए। इस फिगर में भी आप देखोगे फेस, six फेस हैं, twelve एज हैं और एक वर्टेंग्स है। इस फिगर में भी लेंध, sorry, height, length और यह ब्रेथ है। तीम चीज़ आपको इस फिगर में भी देखाए देगा। इसको length कहते है, इसको breadth और इसको height. solid steps, solid means क्या आपको थोस, यह सब देखने में आपको लगता होगा थोस, play steps क्या आपको यह दोनों में यही डिफ्रेंस है। इसको हम लोग बोत रहे है, q-y, q-y, six faces, eight vertices and twelve edges. यह जो line देख रहे हैं, इस सब line को age बोत नहीं है, age, vertex and face. same, इसमें भी six face है, इसका भी six face होगा, इसमें भी 12 edge है, इसका भी 12 edge होगा, इसमें भी vertex है, इसमें भी vertex है, eight vertex, guardian vertex. इस दोनों figure में से इसी तरह का रहेगा. और भी आप forward steps देख सकते हो. सिरिंडर, यह भी solid steps है. सिरिंडर, यह round steps का होता है, यह proof, तीम face size में जो circular face होता है, और एक curved face होता है, यानि तीम face size में. यह circular face, यह curved face और यह भी circular face. circular face, curved face और circular face. यह इस चार्टी की तरह यह gold होता है. कर्ब, मैंने कर्ब लाइन के बारे उपर आया था, ठीक है, जो round step में होता है, गोल में होता है, वो curved, यही curved face है. यह इसी कावर solid steps है, आपका cone, यह भी एक circular face है, और circular edge ही है, इसका यह edge को cone बोलते हैं, यह भी आपका solid steps है, इसमें one vertex होता है. यह circular face, one vertex, one circular face, इसका एक और होता है shapes, solid जो आपका sphere कहला था, ऐसे figure को लोग sphere कहते हैं, यह भी solid steps है. S-P-M, ठीक है, इस तक टाइप में, जो figure हैंगा, यह सब solid steps कहला था, जैसे bone, इस एजांपल में, तो इस तरह का, जो figure है, यह सब solid steps कहला था, आपने देखा, कैसे मैं draw किया, उसके बारे में सारा neutral बता है, कौन सा figure में क्या क्या होता है, आप इसको भी daily life में जो object आप use करते हो, उस object को देखो, कि कौन सा shapes, कौन सा object, जो जैसे, यह sphere है, इस तरह का कौन सा shapes हम use करते हैं, उस 5 को लिख लेना है, जैसे example, यह ball, ball आप use करते हो, वो ball solid steps है, तो आपको ball भी लेना है, जैसे यह cylinder, तो जितने भी round में देखे, यह भी cylinder ही है, यह marker क्या है, यह cylinder है, इसका भी example आप लेक सकते हैं, कौन है, तो ice cream, कौन, ice cream आप खाते हो, वो भी एक example है, इस तरह से जितने भी solid steps मैंने draw किया, और आपको बताया, उस सारे का file file, आप अपने daily line में, जो object use करते हैं, उसको draw करना है, उसे home assignment में मैंने आपको दे दिया, thank you,